भलो में केले का खास इस्थान है चूकि इसकी बागवानी बड़े पैमाने पर होती है इसलिए ये सहज उपलब्द भी होता है केला गर्म मौसम में होने वाली फसल है इसकी खेती के लिए 30-40 डिगरी वाले शेत्र ज्यादा सही माने जाते हैं लेकिन गर्मी के मौसम में यानि अपरेल मई जून के महीनों में तेज गर्म हवा से पौधू को बचाने के लिए सही इंतजाम रखना जरूरी होता है क्योंकि तेज गर्म हवा केले के लिए बहुत ही नुकसान दायक होती है गर्म हवा के थपेड़ों से पौधों में नमी की भरी कमी हो जाती है इसके पत्ते फट जाते हैं जिससे प्रकार संसलेशन की क्रिया में बाधा आती है और पौधे मुर्जा कर सूखने लगते हैं इसलिए इस मौसम में केले के बागों का खास प्रबंदन बहुत जरूरी है क्योंकि हमको पता है कि गर्मी आने वाला है ऐसे कंडिसन में आप लू से या गरम हवा से या तेज हवा से बचाने के लिए आप वाईव अरोध है जो विंड ब्रेक की बात करते हैं उसका प्रियोक करें इसके लिए आप केले के बागान के चारो तरब धैंचा की दो लाइन अगर आप लगा देते हैं तो निश्चित रूप से उसे क्या होता है कि जो गरम हवा का थपेड़ा होता है वो बागान में नहीं जा पाता है इसके लावा अगर पौधों में केले का बंच यानि फलों का गुच्छा अप्रेल मई महीने में निकल आए तो समस्या बढ़ जाती है इसलिए कोशिश ऐसे प्रबंधन की करें ताकि बंच निकलने की अवस्था थोड़ा आगे पीछे हो फिर भी अगर केले के गुच्छे न कर सकते हैं इसके लावा जब पौधों में फलों के गुच्छे निकलते हैं तो उनका भार उस तरब बढ़ जाता है इसमें अगर तेज हवा चले तो पौधों के गिरने की आशंका बढ़ जाती है इसलिए स्टैकिंग ज़रूरी है यानि पौधों को बास बल्लियों का सहारा देना लेकिन इन सब के बीच पौधों के पोशन का भी उचित ध्यान रखना पड़ता है केले की खेती में सबसे एहम है सिचाई प्रबंधन क्योंकि गर्मी के दिनों में पानी का वाश्वी करण बहुत तेज गती से होता है ऐसे में किसान केले के पौधों के नीचे मल्चिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लाबा जब जरूरी हो तो पौधों को सिचाई देना भी बेहत जरूरी है इस तरह है अगर आप बताये गए तरीकों से अपने केले के बगीचे का प्रबंधन कर पाते हैं तो इन में गर्मियों में होने वाले नुकसान से बच जाएंगे साथ ही फलों की क्वालिटी और क्वाइंटिटी दोनों में बढ़ोतरी होगी विपरीत मौसम का कोई बुरा प्रभाव भी आपकी फसल पर नहीं होगा बीरो रिपोर्ट जी मीडिया